होल्डिंग इन सब्सिडरी कंपनी के कंसोलिडेटेड Balance sheet topic में आज का हमारा टॉपिक है ADJUSTMENT OF SPECIFIC ITEMS, विशिष्ट मदों का समायोजन। कंसोलिडेटेड Balance sheet बनाते समय कुछ मदें ऐसी होती हैं जिनकी सूचना हमें प्रश्न में दी हुई होती है, जिनका हमें समायोजन करना होता है करंट ईयर प्रॉफिट निकालते समय या फिर consolidated Balance sheet, consolidated P and L में या माइनॉरिटी शेयर होल्डर इंटरेस्ट में। जैसे आपको डिविडेंड की सूचना हो, प्रपोज डिविडेंड है या इंटरिम डिविडेंड है या इस तरह का कोई भी डिविडेंड की सूचना है तो उसका समायोजन हम किस प्रकार से करेंगे वो हमें आज के इस टॉपिक में देखना है। इसमें जो पहला हमारा टॉपिक है विशिष्ट मदों के समायोजन में, वो हमारा हो सकता है प्रपोज डिविडेंड, प्रस्तावित लाभांश। यदि सब्सिडरी कंपनी ने कोई लाभांश प्रपोज किया है तो इसकी राशि संशोधित लेखा मानक फोर के अकॉर्डिंग Balance sheet के नीचे आकस्मिकताओं में यानी कंटिजेंट लायबिलिटी के रूप में दिखाया हुआ होता है। चूँकि इसकी कोई भी घोषणा करंट ईयर प्रॉफिट में से नहीं की गई है, अतः इसको पुनः लाभों में जोड़ा नहीं जाएगा और इसका कोई भी समायोजन नहीं किया जाएगा। दूसरा जो मद है वो है हमारा अदत्त लाभांश, अनपेड डिविडेंड। यदि सहायक कंपनी ने लाभांश घोषित किया है लेकिन अंतिम खाते बनाते समय उसका भुगतान नहीं किया है तो यह सहायक कंपनी की Balance sheet में लायबिलिटी साइड आउटस्टैंडिंग डिविडेंड के रूप में दिखाया हुआ होगा और होल्डिंग कंपनी में ये उसके अपने हिस्से में असेट साइड रिसीवेबल डिविडेंड या फिर डेटर्स के रूप में शामिल करके दिखाया हुआ होगा। तो इसमें होल्डिंग कंपनी के हिस्से को हम इंटर कंपनी ट्रांजैक्शन मान के कैंसिल कर देंगे, दोनों तरफ से हटा देंगे, वहाँ से हम डेटर्स में से कम कर देंगे, यहाँ से हम अनपेड डिविडेंड में से हटा देंगे और जो माइनॉरिटीज़ का जो हिस्सा है वो इनके माइनॉरिटी शेयर होल्डर इंटरेस्ट के अंदर जोड़ कर दिखाएँगे। यानी माइनॉरिटी का हिस्सा तो हमको माइनॉरिटी इंटरेस्ट में जोड़ के दिखाना है और होल्डिंग कंपनी का जो हिस्सा होगा अनपेड डिविडेंड में वो इंटर कंपनी ट्रांजैक्शन मान के लायबिलिटी साइड आउटस्टैंडिंग डिविडेंड में से कम कर देंगे और असेट साइड हम लेस कर देंगे डेटर्स में से। तीसरा जो आइटम है वो है हमारा इंटरिम डिविडेंड, अंतरिम लाभांश। ऐसा लाभांश जो वर्ष के मध्य में घोषित करके भुगतान किया गया हो, वो लाभांश यदि सहायक कंपनी द्वारा दिया गया है तो ऐसे लाभांश को हम करंट ईयर प्रॉफिट में वापस जोड़ देंगे और जोड़ने के बाद हम देखेंगे कितना प्रॉफिट हमारा प्री का है और कितना हमारा पोस्ट का है यदि वर्ष के मध्य में क्रय किया गया है तो। चूँकि लाभांश पहले ही मिल चुका है तो होल्डिंग कंपनी के हिस्से को हम कंसोलिडेटेड प्रॉफिट में से घटा के दिखाएँगे और माइनॉरिटी के हिस्से को हम माइनॉरिटी शेयर होल्डर इंटरेस्ट में से घटा के दिखाएँगे, लाभांश जो पहले ही इनको मिल चुका है। अगला जो हमारा पॉइंट है विशेष मदों में वो है dividend out of pre acquisition profit, अंश अधिग्रहण से पूर्व के लाभों में से लाभांश। यदि सहायक कंपनी ने अपना लाभांश प्री एक्विजिशन प्रॉफिट में से घोषित किया है तो ऐसे लाभांश को होल्डिंग कंपनी अपने पीएनएल में क्रेडिट नहीं कर सकती है, नहीं करती है, उसको विनियोगों के खाते में क्रेडिट करके उसकी कॉस्ट को कम किया जाता है। पर यदि इसे क्रेडिट कर दिया गया है तो इसे हम लाभों में से हटा देंगे।
इसके अलावा जब हम नेटवर्थ निकालेंगे तो ओपनिंग बैलेंस में से ये जो ऐसा लाभांश घोषित किया गया है वो हमें ओपनिंग लाभों में से घटा कर दिखाना है। सहायक कंपनी की शुद्ध मूल्य गणना करते समय में ADJUTMENT कर देंगे। माइनॉरिटी के हिस्से का इसमें कोई भी समायोजन नहीं किया जाएगा, यानी होल्डिंग का हिस्सा अपने लाभों में से कम हो जाएगा, पुनः जोड़ के दिखा देंगे, उसमें अपन जोड़ के हमको निकालना है और माइनॉरिटी का कोई भी ADJUTMENT हमको इसमें नहीं करना है। मैं फिर थोड़ा सा ब्रीफ कर देती हूँ। प्रपोज डिविडेंड जो है उसका हमें कोई भी समायोजन नहीं करना होता है। अनपेड डिविडेंड में होल्डिंग कंपनी के हिस्से को म्यूचुअल मान के हम अनपेड डिविडेंड और डेटर्स में से घटा के दिखाएंगे। माइनॉरिटी का हिस्सा हम माइनॉरिटी इंटरेस्ट के अंदर से इसका हम कोई भी समायोजन उसके हित में जोड़ के दिखा देंगे। इंटरिम डिविडेंड की राशि यदि है तो उसको हम करंट ईयर के प्रॉफिट में पुनः जोड़ देंगे। होल्डिंग का कंपनी, कंपनी का हिस्सा होल्ड कंसोलिडेटेड प्रॉफिट में से, माइनॉरिटी का माइनॉरिटी इंटरेस्ट में से घटा के दिखाएंगे। प्री एक्विजिशन प्री प्रॉफिट में से घटा के दिखाएंगे और होल्डिंग का कंपनी को उसके लाभांश में से घटा कर दिखाना है कंसोलिडेटेड पी एंड एल में यदि आपने ट्रांसफर कर दिया है तो। अब एक क्वेश्चन लेकर देखते हैं हम इसे कैसे सॉल्व करना है। इस क्वेश्चन में ए लिमिटेड बी लिमिटेड की सूचना दे रखी है। इसमें हमको जनरल रिजर्व दे रखा है, बैलेंस इसमें सरप्लस दे रखा है, क्रेडिटर्स हैं, land and building, plant machine, intangible assets हैं। इसमें टोटल अट्ठा पंद्रह हज़ार शेयर्स हैं सब्सिडरी कंपनी के, जिसमें से बारह हज़ार शेयर्स की सूचना दे रखी है होल्डिंग कंपनी ने क्रय किए हुए हैं। अन्य सूचनाएं इस प्रकार की हैं हमारी। इसमें इन्वेस्टमेंट दे रखे हैं जिसकी कॉस्ट दे रखी है हमें एक लाख अस्सी हज़ार। अन्य सूचना इस प्रकार है कि ए लिमिटेड ने बी लिमिटेड के बारह हज़ार अंश फर्स्ट अप्रैल 2019 को यानी फर्स्ट डे ऑफ ईयर ही खरीद लिए हैं, तो सारा प्रॉफिट हमारा पोस्ट प्रॉफिट ही हो जाएगा। एक लाख अस्सी हज़ार की लागत से खरीदे हैं, यानी कॉस्ट ऑफ इन्वेस्टमेंट हमारा एक लाख अस्सी हज़ार है। वर्ष में बीच में आपने इंटरिम डिविडेंड घोषणा की है इसमें टेन परसेंट की, जिसका हमें समायोजन करना होगा। स्टॉक में क्लोजिंग स्टॉक में बी के स्टॉक में यानी ए के स्टॉक में होल्डिंग कंपनी के स्टॉक में सब्सिडी से खरीदा हुआ स्टॉक शामिल है छः हज़ार का। विविध लेनदारों में अट्ठारह हज़ार रुपये हमारे म्यूचुअल ट्रांजेक्शन है, यानी क्रेडिटर्स और डेटर्स में से हमें घटा के दिखाने हैं। इस अट्ठारह हज़ार का माल जो बेचा था इस पर फोर्टी फाइव हंड्रेड का लाभ कमाया था, जिसमें से छः हज़ार का स्टॉक अभी भी बचा हुआ है। तो हमें यहाँ पर अनरियलाइज प्रॉफिट ऑन स्टॉक का ADJUTMENT भी करना है। क्योंकि होल्डिंग कंपनी के इसमें है तो होल्डिंग का कंपनी का हिस्सा कंसोलिडेटेड पी एंड एल में से और माइनॉरिटी का हिस्सा माइनॉरिटी इंटरेस्ट में से घटाकर दिखाना है। टोटल प्रॉफिट हमको स्टॉक में से भी घटाकर दिखाना है। इसके अलावा एक सूचना और है, इसमें ओपनिंग बैलेंस दे रखा है बी लिमिटेड का, पी एंड एल का है सेवेंटी सिक्स थाउजेंड रुपीज़ और इसमें जनरल रिजर्व का ओपनिंग बैलेंस भी दे रखा है फोर्टी फाइव हंड्रेड। देखिए Balance sheet में हमारा जनरल रिजर्व था छः हज़ार, यहाँ बैलेंस दे रखा है फोर्टी फाइव हंड्रेड, मतलब फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज़ का हमने बैलेंस करंट ईयर प्रॉफिट में से जनरल रिजर्व को ट्रांसफ़र किया, तो इसका ADJUTMENT भी हमको करंट ईयर प्रॉफिट में करना होगा।
बी लिमिटेड द्वारा अभी तक कोई भी अंतिम लाभांश प्रस्तावित नहीं किया गया है, यानी कोई भी हमारा प्रपोज डिविडेंड नहीं है यहाँ पर और कोई भी यहाँ पर हमारा अनपेड डिविडेंड नहीं है। अब इन सूचनाओं से पहले मैं इसको वर्किंग नोट में सॉल्व करके बताऊंगी, फिर Balance sheet सॉल्व करूंगी, क्योंकि आपको समझाने की सुविधा के लिए, आप जब प्रैक्टिस करेंगे तो पहले आपको Balance sheet बनानी है और Balance sheet के परफॉर्मे के बाद फिर आपको वर्किंग नोट सॉल्व करना है। यानी Balance sheet का आप अनुमानित एस्टिमेटेड हिस्सा छोड़कर फिर वर्किंग नोट सॉल्व करेंगे और उन सूचनाओं को Balance sheet दिखाएंगे। मैं सिर्फ आपकी सुविधा के लिए पहले यहाँ पे पहले वर्किंग नोट सॉल्व कर रही हूँ और उन पॉइंट्स को फिर बाद में Balance sheet बना के सॉल्व करेंगे। तो यहाँ जो सूचनाएं दे रखी हैं हमारी, इन सूचनाओं से हम बनाएंगे कंसोलिडेटेड Balance sheet. पहला जो पॉइंट सॉल्व करेंगे वर्किंग नोट्स में वो है हमारा शेयर, मतलब कितना हिस्सा है इसमें होल्डिंग कंपनी का, कितना हिस्सा इसमें हमारा माइनॉरिटी का है। तो फर्स्ट निकालेंगे हम शेयर ऑफ होल्डिंग कंपनी। तो टोटल शेयर जो इशू किए हुए हैं वो हैं पंद्रह हज़ार, जिसमें से होल्डिंग कंपनी ने क्रय किए हुए हैं बारह हज़ार, तो उसका हिस्सा हो जाएगा यहाँ पे फोर फिफ्थ, चार बटा पाँच हिस्सा हो जाएगा इसमें होल्डिंग कंपनी का, तो बाकी बचा हुआ हिस्सा हो जाएगा हमारा माइनॉरिटी का। तो शेयर ऑफ माइनॉरिटी हमारी निकल जाएगी यहाँ पे, बचे हुए तीन हज़ार शेयर्स इन लोगों के पास होंगे, तो three thousand divided by fifteen thousand, यानी माइनॉरिटी का हिस्सा हो जाएगा यहाँ पर हमारा वन फिफ्थ। सेकेंड पॉइंट हम सॉल्व करेंगे कैलकुलेशन ऑफ नेटवर्थ। ये वैसे ही सॉल्व करेंगे जैसे हम अभी तक करते आए हैं, बस यहाँ पर हमको इंटरिम डिविडेंड का ADJUSTMENT या फिर जो स्पेसिफिक आइटम है उनका ADJUSTMENT ध्यान रखना है, अदरवाइज सेम तरीका वही है जो हमने पिछले एग्जाम्पल्स में सॉल्व किया था। तो सबसे पहले आ जाएगी इसमें हमारी calculation of net worth of B limited में बी लिमिटेड की शेयर कैपिटल। यहाँ पर बी लिमिटेड की जो शेयर कैपिटल है वो आ जाएगी, उसका ओपनिंग बैलेंस आ जाएगा। तो शेयर कैपिटल है यहाँ पर इसकी वन लाख फिफ्टी थाउजेंड, फिर जनरल रिजर्व का और P and L opening balance भी आ जाएगा इसमें। तो शेयर कैपिटल दिखा देंगे हम वन लाख फिफ्टी थाउजेंड, इसमें opening balance of general reserve आ जाएगा चार हज़ार पाँच सौ, opening balance of statement of P and L आ जाएगा, opening balance of statement of P and L आ जाएगा यहाँ पर।
ये दे रखा है हमको, ये हमारा प्री प्रॉफिट है, ये हमारा आ जाएगा सेवेंटी सिक्स थाउजेंड। तो नेटवर्थ हमारी आ जाएगी टोटल, तीनों को हम जोड़ देंगे तो ये आ जाएगी हमारी two lakh thirty thousand five hundred. Third point हम सॉल्व करेंगे calculation of goodwill oblique capital reserve, यानी नेटवर्थ में होल्डिंग कंपनी के हिस्से की हम तुलना करेंगे कॉस्ट ऑफ इन्वेस्टमेंट से और डिफरेंस देखेंगे कि हमारी गुडविल की स्थिति है या फिर हमारी कैपिटल रिजर्व की स्थिति है। यदि गुडविल है तो वो संपत्ति में दिखाया जाएगा इंटेंजिबल में, कैपिटल रिजर्व है तो रिजर्व एंड सरप्लस में दिखाएगा। तो हम निकालेंगे share in net worth of B limited, यानी share of A limited in net worth of B limited, यानी होल्डिंग कंपनी का हिस्सा निकालेंगे बी सब्सिडी कंपनी के नेटवर्थ में। तो ये निकल जाएगा two lakh thirty thousand five hundred का फोर फिफ्थ। तो ये राशि हमारी आ जाएगी इसके हिस्से की one lakh eighty four thousand four hundred. Cost of investment थे हमारे एक लाख अस्सी हज़ार के, इसमें से हम लेस कर देंगे कॉस्ट ऑफ इन्वेस्टमेंट एक लाख अस्सी हज़ार, तो ये निकल जाएगा हमारा four thousand four hundred capital reserve, जिसको हमको दिखाना है रिजर्व्स एंड सरप्लस में। इसके बाद फोर्थ हम सॉल्व करेंगे करंट ईयर प्रॉफिट, क्योंकि यहाँ पे हमको कुछ ADJUSTMENT करना है तो हम उसको करंट ईयर प्रॉफिट या फिर क्योंकि यहाँ पे करंट ईयर प्रॉफिट पूरा पोस्ट प्रॉफिट ही हो जाएगा। वैसे तो करंट ईयर प्रॉफिट निकाल के हमको अवधि के अकॉर्डिंग प्री या पोस्ट में बांटना होता है यदि वर्ष के मध्य शेयर्स खरीदे गए हैं, पर चूंकि यहाँ पर फर्स्ट डे खरीद लिए गए हैं तो पूरा जो करंट ईयर प्रॉफिट है वो हमारा पोस्ट प्रॉफिट ही कहलाएगा। तो हम निकालेंगे balance of statement of P and L, जो यहाँ दे रखा है सब्सिडरी कंपनी का, वो दे रखा है एक लाख आठ हज़ार। इसमें से लेस कर देंगे हम opening balance of statement of P and L, तो हमारा निकल जाएगा current year profit before appropriation, appropriation. तो ये अपना ओपनिंग बैलेंस है हमारा सेवेंटी सिक्स थाउजेंड, तो बिफोर एप्रोप्रिएशन हमारा प्रॉफिट आ जाएगा थर्टी टू थाउजेंड। और इसमें ADJUSTMENT करेंगे तो एक तो हमको यहाँ पे इंटरिम डिविडेंड जोड़ के दिखाना है और एक जो रिजर्व में हमने ट्रांसफ़र किया है वो जोड़ के दिखाना है। तो लाभों में से जो भी अप्रोप्रिएशन हमने किए थे वो यहाँ पर आ जाएंगे। तो फर्स्ट आ जाएगा इसमें ट्रांसफ़र टू जनरल रिजर्व, क्योंकि जनरल रिजर्व को ओपनिंग बैलेंस दे रखा है फोर्टी फाइव हंड्रेड और Balance sheet में उसकी इन्फॉर्मेशन है सिक्स थाउजेंड की। It means इसका डिफरेंस हमने करंट ईयर प्रॉफिट में से ट्रांसफ़र किया होगा जो अपन वापस जोड़ देंगे फिफ्टीन हंड्रेड। और एक इसमें जब भी इंटरिम डिविडेंड प्रश्न में दे रखा है तो वो भी हमको करंट ईयर प्रॉफिट में जोड़ के दिखाना है।
तो इंटरिम डिविडेंड आ जाएगा हमारा ten percent of one lakh fifty thousand. Interim dividend pay during the year 2019-20 जो दे रखा है हमको ten percent of one lakh fifty thousand, ये आ जाएगा हमारा फिफ्टीन थाउजेंड। वैसे तो ये सूचना करंट ईयर प्रॉफिट की है, इस करंट ईयर के प्रॉफिट को हमको प्री और पोस्ट में बांटना होता है, पर चूंकि यहाँ पे अंशों को फर्स्ट डे ही खरीद लिया गया है तो ये करंट ईयर प्रॉफिट ही हमारा पोस्ट प्रॉफिट कहलाएगा। ये आ जाएगा forty eight thousand five hundred net profit for the year. इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट हम सॉल्व करेंगे, calculation of minority share holder interest. Calculation of minority share holder interest जो हम निकालते हैं नेटवर्थ का और पोस्ट प्रॉफिट में माइनॉरिटीज़ का हिस्सा, तो शेयर इन नेटवर्थ और share in post acquisition profit. यहाँ पे नेटवर्थ थी हमारी दो लाख तीस हज़ार पाँच सौ, इसका हिस्सा है वन फिफ्थ। पोस्ट प्रॉफिट हमने अभी सॉल्व किया है forty eight thousand five hundred, इसका हिस्सा है वन फिफ्थ। दोनों को जोड़ देंगे। इसमें भी हमको ADJUSTMENT करना है, एक तो अनरियलाइज प्रॉफिट ऑन स्टॉक का और एक ADJUSTMENT करना है हमको इंटरिम डिविडेंड का। दोनों को ही, दोनों में इसका जो हिस्सा होगा वो आपको इसमें से घटा के दिखाना है। तो हमारा नेटवर्थ में हिस्सा आ जाएगा forty six thousand one hundred, profit में है नाइन्टी सेवन हंड्रेड, टोटल हमारा आ जाएगा fifty five thousand eight hundred. इसमें से लेस कर देंगे एक तो हम शेयर इन इंटरिम डिविडेंड, इनका जो भी हिस्सा होगा इंटरिम डिविडेंड में जो हमको पहले ही मिल चुका है, ऑलरेडी रिसीव्ड है, इसलिए आपको इसमें से घटा के दिखाना है, क्योंकि हम प्रॉफिट पूरा शामिल कर चुके हैं ऊपर। जो प्रॉफिट पूरा शामिल कर रहे हैं तो इनको जो पहले मिल चुका है इंटरिम डिविडेंड वो आपको इसमें से लेस करके दिखाना है। तो ये आ जाएगा हमारा थ्री थाउजेंड का टेन परसेंट यानी three hundred rupees, thirty thousand ten से थ्री थाउजेंड रुपीज़। नेक्स्ट निकालेंगे share in unrealised profit on stock, क्योंकि यहाँ पे स्टॉक सब्सिडरी कंपनी ने होल्डिंग कंपनी को बेचा है, उसके स्टॉक में माल शामिल है जिस पे प्रॉफिट वसूल किया गया था, तो वो आपको यहाँ पे निकालना है। तो हम नेक्स्ट निकाल लेंगे अनरियलाइज प्रॉफिट ऑन स्टॉक, ये भी हम निकाल लेंगे वर्किंग नोट में।
ये हमारा निकल जाएगा कि हमने जो माल बेचा था वो यहाँ पर दे रखा है। हमने माल बेचा है अट्ठारह हज़ार का, जिस पे हमने फोर्टी फाइव हंड्रेड का प्रॉफिट अर्न किया था। इसमें से छः हज़ार रुपये का स्टॉक हमारा अभी बचा हुआ है, तो हम निकाल लेंगे प्रॉफिट यहाँ पर। Forty five hundred divided by eighteen thousand multiplied by six thousand, यानी फोर्टी फाइव हंड्रेड का प्रॉफिट हमने वसूल किया था अट्ठारह हज़ार पे, इसमें से छः हज़ार का हमारे स्टॉक बचा हुआ है, तो प्रॉफिट निकल जाएगा इसमें हमारा फिफ्टीन हंड्रेड। इस फिफ्टीन हंड्रेड में माइनॉरिटी का हिस्सा हम यहाँ से घटा देंगे वन फिफ्थ यानी थ्री हंड्रेड, तो टोटल लेस कर देंगे हम थर्टी थ्री हंड्रेड। ये निकल जाएगा हमारा माइनॉरिटी शेयर होल्डर इंटरेस्ट। यह आ जाएगा हमारा फिफ्टी टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड। अब नेक्स्ट निकालेंगे हम calculation of consolidated profit. Calculation of consolidated profit, इसमें सब सूचनाएँ आपकी आएंगी होल्डिंग कंपनी की। तो सबसे पहले आ जाएगा होल्डिंग कंपनी का balance of statement of P and L, और आ जाएगा हमारा जनरल रिजर्व। ये तुम्हारा एज it is आ जाएगा होल्डिंग कंपनी का, उसमें ऐड कर देंगे हम कंसोलिडेटेड प्रॉफिट। तो यहाँ पे जनरल रिजर्व दे रखा है हमको वन लाख नाइन्टी थाउजेंड और पी एंड एल दे रखा है यहाँ पर हमको वन लाख सिक्सटी थाउजेंड। यहाँ आ जाएगा P and L one lakh sixty thousand and general reserve आ जाएगा इसमें हमारा वन लाख नाइन्टी थाउजेंड।
जनरल हम अलग से दिखा देंगे, इसमें आ जाएगा share in post acquisition profit. यहाँ पे जनरल अलग से दिखाया हुआ है, तो share in post acquisition profit आ जाएगा forty eight thousand five hundred, four fifth आ जाएगा इसका हिस्सा thirty eight thousand eight hundred. अब इसमें ADJUSTMENT कर देंगे, एक तो अनरियलाइज प्रॉफिट ऑन स्टॉक में इसके हिस्से का और एक इंटरिम डिविडेंड, दोनों आप इसमें से लेस करके दिखा देंगे। तो इसमें से लेस हो जाएगा शेयर इन, एक तो इंटरिम डिविडेंड ऑलरेडी रिसीव्ड, ये इसमें से लेस कर देंगे हम, जो हम पहले ही मिल चुका है उसको हम घटा देंगे। क्यों? क्योंकि हमने प्रॉफिट में पूरा इंटरिम डिविडेंड शामिल करके इसका हिस्सा निकाला हुआ है, तो चूँकि ऑलरेडी एक बार शामिल हो चुका है तो इसको हम लेस कर देंगे। इसका हिस्सा जो है हमारा यहाँ पर ट्वेल्व थाउजेंड, और एक लेस कर देंगे share of holding company in unrealised profit on stock. Unrealised profit on stock था हमारा फिफ्टीन हंड्रेड का, इसमें इसका हिस्सा आ जाएगा फोर फिफ्थ यानी ट्वेल्व हंड्रेड, तो टोटल हम इसमें से लेस कर देंगे थर्टीन थाउजेंड टू हंड्रेड, तो ये निकल जाएगा हमारा consolidated profit one lakh eighty five thousand six hundred consolidated profit. अब हम बनाएंगे balance sheet. Balance sheet of A limited as at consolidated balance sheet. Consolidated balance sheet of A limited as at thirty first March two thousand twenty. उसी फॉर्मेट में बनानी है। सबसे पहले हमारा आ जाएगा equity and liabilities, first heading हमारी इसी की होती है। इसमें फर्स्ट आ जाएगा हमारा share holder funds. Share holder funds का जो फर्स्ट सब हेडिंग है वो आ जाएगी शेयर कैपिटल। इसमें फर्स्ट आ जाएगी हमारी ऑथोराइज शेयर कैपिटल, जिसकी सूचना प्रश्न में नहीं है तो इसको हम डैश करके छोड़ देंगे। आइटम्स हमको सारे ही दिखाने हैं, प्रोफार्मा जिससे है वैसा ही हमको बनाना है, प्रैक्टिस उसी की करनी है। सूचना नहीं है तो हम डैश करके हमको छोड़ देना है, पर शो हमको सभी करने हैं आइटम्स। सेकंड आ जाएगा issued, subscribed and paid up capital.
ये है हमारे thirty thousand shares at the rate of ten each, ये हमारा आ जाएगा three lakhs rupees. Fully paid up है तो पूरे आ जाएंगे हमारे तीन लाख रुपए। बी आ जाएगा हमारा इसके बाद reserve and surplus. Reserve and surplus में हमको दे रखे हैं यहाँ पर एक तो जनरल रिजर्व है, एक हमारा कंसोलिडेटेड पी एंड एल आ जाएगा और एक कैपिटल रिजर्व जो हमने सॉल्व किया था वर्किंग नोट्स में। कंसोलिडेटेड प्रॉफिट, कैपिटल रिजर्व था जो हमने सॉल्व किया था, consolidated profit forty four hundred, one lakh ninety thousand और ये हमने सॉल्व किया था one lakh eighty five thousand six hundred. C आ जाएगा माइनॉरिटी शेयर होल्डर इंटरेस्ट। इसकी सूचना भी हमको वर्किंग नोट से मिल जाएगी, हमने इसको भी सॉल्व किया हुआ है। और ये था हमारा fifty five thousand, fifty two thousand five hundred, fifty two thousand five hundred. Next बन जाएगा non current liability, second point है हमारा, इसकी सूचना भी प्रश्न में नहीं है, इसको भी हम डैश करके छोड़ देंगे। थर्ड बन जाएगा करंट लायबिलिटीज़, करंट लायबिलिटीज़ में आ जाएगा हमारा ट्रेड पेबल्स, ट्रेड पेबल्स इसमें हमारे आ जाएंगे सन्ड्री क्रेडिटर्स। ये हमको होल्डिंग और सब्सिडरी दोनों की जोड़ देने आइटम और उसमें से जो इंटर कंपनी ट्रांजैक्शन है, जो म्यूचुअल ट्रांजैक्शन है, वो आपको इसमें से लेस करना है। तो यहाँ पे होल्डिंग का है थर्टी थाउजेंड, सब्सिडरी का फोर्टी एट थाउजेंड और म्यूचुअल ट्रांजैक्शन है हमारा एटीन थाउजेंड का। तो हमारा ये हो जाएगा thirty thousand plus forty eight thousand minus eighteen thousand, ये हमारा आ जाएगा सिक्सटी थाउजेंड और ये निकल जाएगी टोटल लायबिलिटीज़।
Seven lakh ninety two thousand five hundred. इसके बाद नेक्स्ट बनेगा हमारा सेकंड असेट साइड का। असेट्स में सबसे पहले आ जाएगी नॉन करंट असेट्स, इसका सब डिवीज़न आ जाएगा हमारा property plant and equipment. Non current assets में सबसे पहले आ जाएगा प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट के अंदर tangible assets. Property plant and equipment का जो फर्स्ट सब हेड है वो आ जाएगा हमारा टेंजिबल असेट्स। टेंजिबल असेट्स में हमको दे रखी है यहाँ पे land and building and plant and machinery. ये भी हम सब्सिडरी होल्डिंग दोनों की जोड़ कर दिखाएंगे। होल्डिंग कंपनी की सूचना प्लस सब्सिडरी सूचना दोनों को जोड़ के दिखा देंगे, लैंड एंड बिल्डिंग में भी और प्लांट एंड मशीनरी में। तो यहाँ पर दे रखा है हमें होल्डिंग कंपनी का दे रखा है यहाँ पर एक लाख साठ हज़ार, दो लाख साठ हज़ार, नब्बे हज़ार और मशीनरी दे रखी है हमको यहाँ पर। पहले हम दिखा देंगे लैंड बिल्डिंग का दो लाख नब्बे हज़ार प्लस साठ हज़ार, ये हमारा आ जाएगा तीन लाख पचास हज़ार। और प्लांट एंड मशीनरी आ जाएगी हमारी होल्डिंग कंपनी की है साठ हज़ार, सब्सिडरी की अस्सी हज़ार, total one lakh forty thousand, three lakh fifty thousand and one lakh forty thousand. इसका सेकंड कॉलम बन जाएगा हमारा, सेकंड हेड बन जाएगा इंटेंजिबल असेट्स। क्योंकि प्रश्न में कोई सूचना नहीं है तो इंटेंजिबल असेट्स को हम डैश करके छोड़ देंगे। कॉलम तो हमको बनाना है, सूचना नहीं है तो हमको डैश कर देना है, पर शो हमको करना है यहाँ पर। नेक्स्ट बनेगा इसके बाद करंट असेट्स। करंट असेट्स का फर्स्ट हेड है हमारा इन्वेंट्रीज, जिसमें हम दिखा देंगे क्लोजिंग स्टॉक। पर यहाँ हमें ध्यान रखना है क्लोजिंग स्टॉक आएगा होल्डिंग कंपनी का प्लस सब्सिडरी कंपनी का, उसमें माइनस कर देंगे हम ना वसूल हुआ लाभ यानी अनरियलाइज्ड प्रॉफिट ऑन स्टॉक, उसमें से हमको घटा के दिखाना है। तो होल्डिंग कंपनी का स्टॉक प्लस सब्सिडरी का stock minus unrealised profit on stock हमको यहाँ पे निकालना है। तो ये हमारा हो जाएगा sixty eight thousand plus sixty thousand minus fifteen hundred.
अमाउंट आ जाएगी one lakh twenty six thousand five hundred. इसके बाद आ जाएगा हमारा ट्रेड रिसीवेबल्स, और ट्रेड रिसीवेबल्स में आइटम दे रखा है हमको क्वेश्चन में सन्ड्री डेटर्स। सन्ड्री डेटर्स भी वैसे करना है हमें, होल्डिंग के डेटर्स प्लस सब्सिडरी के डेटर्स माइनस म्यूचुअल ट्रांजेक्शन। तो यहाँ पर होल्डिंग के डेटर्स दे रखे हैं हमें फिफ्टी टू थाउजेंड, सब्सिडरी के हैं forty nine thousand, minus mutual है हमारे एटीन थाउजेंड, तो अमाउंट आ जाएगी हमारी ये एट्टी थ्री थाउजेंड। थर्ड आ जाएगा हमारा इसके बाद कैश एंड कैश इक्विवेलेंट, जिस क्वेश्चन में हमको यहाँ पर कैश एट बैंक दे रखा है, तो कैश एट बैंक भी हमारा होल्डिंग कंपनी का आ जाएगा प्लस सब्सिडरी कंपनी का, दोनों को हम जोड़ के दिखा देंगे। तो कैश हमारा आ जाएगा, कैश एट बैंक आ जाएगा हमारा, होल्डिंग का है सिक्सटी थाउजेंड प्लस सब्सिडरी का है thirty three thousand, total ninety three thousand. इन सब का टोटल हमारा आ जाएगा total assets seven lakh ninety two thousand five hundred. तो ये तरीका है इस क्वेश्चन को सॉल्व करने का, जिसमें हमको कोई स्पेसिफिक आइटम देना हो तो उसका ADJUSTMENT, यानी इंटरिम डिविडेंड की, जैसे यहाँ पे सोचा सिर्फ इंटरिम डिविडेंड की थी, तो हमें क्या करना है, इंटरिम डिविडेंड को हमको करंट ईयर प्रॉफिट में वापस जोड़ देना है। करंट ईयर में प्रॉफिट में जोड़ने के बाद उसको हम प्री और पोस्ट में बांटना है। फिर जो होल्डिंग कंपनी का हिस्सा होगा वो कंसोलिडेटेड प्रॉफिट में से लेस हो जाएगा, और जो माइनॉरिटी का हिस्सा होगा माइनॉरिटी शेयर इंटरेस्ट में से हम घटा के दिखाएंगे इंटरिम डिविडेंड का। आज के लिए इतना ही।